आज हम इस वीडियो में anchor thread से कुर्ती के नेक के लिए बहुत ही खूबसूरत सा neck design तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ डबल फोल्डेड में पेस्टिंग पेपर ली है, जिसकी चौड़ाई मैंने चार पॉइंट पाँच रखी है और लंबाई हम तेरह पॉइंट पाँच इंच रखेंगे। तो हम यहाँ सबसे पहले नेक के लिए निशान लगाएंगे। तो मैं यहाँ नेक की चौड़ाई तीन इंच ले रही हूँ और नेक की गहराई हम छः इंच रखेंगे। आप यहाँ नेक की गहराई को अपने पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा भी रख सकते हैं। अब हम यहाँ स्केल की हेल्प से बॉक्स तैयार कर लेंगे। बॉक्स तैयार करने के बाद मैं यहाँ कोने से वन इंच पर निशान लगाऊंगी और इसे इस तरीके से गोलाई का शेप दे दूंगी। मैं यहाँ नॉर्मली राउंड नेक तैयार कर रही हूँ, आप चाहे तो अपने पसंद के हिसाब से कोई भी शेप तैयार कर सकते हैं। अब मैं यहाँ नीचे की तरफ वन पॉइंट टू इंच पर निशान लगाकर यहाँ भी गोलाई का शेप दूंगी। देखिए कुछ इस तरीके से। तो इसी के साथ यहाँ हमारी नेक की मार्किंग कंप्लीट हो गई है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो हम यहाँ पेस्टिंग पेपर को अच्छे से बराबर करते हुए जैसा हमने निशान लगाया है बिल्कुल उसी निशान पर हम यहाँ पेस्टिंग पेपर को कट कर लेंगे। तो हमने यहाँ नेक की भी कटिंग कर ली है। अब हम इस पेस्टिंग पेपर को कपड़े पर अच्छे से रखते हुए इस पर आयरन कर लेंगे और इसे कपड़े पर चिपका लेंगे। तो मैंने इसे कपड़े पर अच्छे से चिपका लिया है। अब हम इसे डबल फोल्ड करके इसका सेंटर मार्क कर लेंगे। सेंटर मार्क करने के बाद हमें इसके सेंटर में एक सीधी लाइन ड्रॉ करनी है, जिससे कि जो हमारी पेस्टिंग पेपर है वो दो बराबर हिस्सों में बट जाए। देखिए कुछ ऐसे। अब हम यहाँ पेस्टिंग पेपर पर इस तरीके से तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे। तो मैं यहाँ पेस्टिंग पेपर के आधे हिस्से पर इस डायरेक्शन पर तिरछी लाइन ड्रॉ करूँगी। तो मैं यहाँ लाइंस के बीच में लगभग हाफ इंच की गैपिंग रख रही हूँ। और फिर हम यहाँ पेस्टिंग पेपर के दूसरे हिस्से पर इसके अपोजिट डायरेक्शन पर हमें लाइंस ड्रॉ करनी है। देखिए कुछ इस तरीके से। और यहाँ भी हम लाइंस के बीच में लगभग हाफ इंच की गैपिंग रखेंगे और ऐसे ही हमें पूरे पेस्टिंग पेपर पर लाइंस ड्रॉ कर लेनी है। तो देखिए मैंने यहाँ पूरे पेस्टिंग पेपर पर लाइंस ड्रॉ कर ली हैं। अब हम इसे साइड में रख लेंगे। अब मैं यहाँ anchor thread ले रही हूँ, जिसे मैंने बोबिन में अच्छे से भर लिया है। इसके बाद हम यहाँ बोबिन केस लेंगे और इसमें जो एक छोटा सा नट है उसे हम हल्का सा लूज़ कर लेंगे ताकि जो हमारी सिलाई है वो अच्छे तरीके से हो।
हमें यह नट को ज़्यादा लूज़ भी नहीं करना है, अगर हम ज़्यादा लूज़ करेंगे तो उससे भी हमारी सिलाई अच्छी नहीं आएगी। तो हम बस हल्का सा लूज़ करते हुए इसमें बोबिन को भर लेंगे और इसे machine में अच्छे से फिट कर लेंगे। इसे machine में फ़िट करने के बाद आप कोई भी रफ फैब्रिक लेकर उस पर एक सिलाई लगाकर ये चेक कर लें कि इसकी जो सिलाई है वो अच्छे तरीके से आ रही है या नहीं। उसके बाद ही आप पेस्टिंग पेपर पर सिलाई लगाएं। अब हम यहाँ पेस्टिंग पेपर लेंगे और जैसा हमने निशान लगाया है बिल्कुल हमें उसी निशान पर सिलाई लगानी है। यहाँ हमारी सिलाई टेढ़ी मेढ़ी नहीं होनी चाहिए, हमें बिल्कुल सीधी सिलाई लगानी है। तो मैं यहाँ दो कलर के anchor thread को यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो अपने पसंद के हिसाब से कोई भी कलर को चॉइस कर सकते हैं या फिर आप सिंगल वन ही कलर से पूरे पेस्टिंग पेपर पर सिलाई लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पहले के पांच लाइंस पर एक रंग के थ्रेड से सिलाई लगा ली है। अब हम यहाँ दूसरे रंग के थ्रेड को इसमें सेट कर लेंगे और अब हम उससे सिलाई लगाएंगे। तो इस तरीके से हम यहाँ दो कलर के थ्रेड को यूज़ करके इस डिज़ाइन को तैयार करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर एक ही कलर से पूरे पेस्टिंग पेपर पर सिलाई लगा सकते हैं या फिर दो से ज़्यादा कलर भी यहाँ यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ दूसरे रंग से तीन लाइन पर ही सिलाई लगाई है, देखिए कुछ इस तरीके से। अब हम दोबारा से थ्रेड को चेंज कर लेंगे और इस पर सिलाई लगाएंगे और ऐसे ही हमें सेम रिपीट करते जाना है और पूरे पेस्टिंग पेपर को कवर कर लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पूरे पेस्टिंग पेपर पर anchor thread से सिलाई लगा ली है। अब हम यहाँ एक कपड़े की पट्टी लेंगे जिसके किनारों को देखिए हम कुछ इस तरीके से फोल्ड करते हुए इस पर आयरन कर लेंगे और इसके किनारे फोल्ड करने के बाद इसकी चौड़ाई वन इंच आ रही है। और अब हम इस पट्टी को यहाँ सेंटर में अच्छे से रखते हुए इसके दोनों किनारों पर सिलाई लगा लेंगे और इसे अपने नेक में अच्छे से अटैच कर लेंगे। इससे हमारे नेक में एक प्लकेट जैसा लुक ऐड होगा जो कि हमारे नेक को और भी खूबसूरत दिखाएगा। तो मैंने यहाँ पट्टी को अच्छे से सिल लिया है। अब हम इसके किनारों को अच्छे से फोल्ड करते हुए इस पर सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए हमें कुछ इस तरीके से इसके किनारों को अंदर की तरफ दबाते हुए इस पर सिलाई लगानी है। तो मैंने यहाँ इसके किनारों को अच्छे से फोल्ड कर लिया है। अब हम इसमें से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देंगे। तो हम यहाँ बहुत ही हल्का हल्का कपड़ा रखते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक को यहाँ से कट करके निकाल देंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करने के बाद हमें इसे बीच में से फोल्ड कर लेना है और इसका सेंटर मार्क करने के लिए हमें इसके ऊपर में एक छोटा सा कट लगा लेना है।
अब हम अपने मेन कुर्ती को लेंगे और यहाँ हमें कुर्ती का भी सेंटर अच्छे से मार्क कर लेना है। तो इसके लिए मैं कुर्ती के सेंटर पर क्रीज बनाते हुए यहाँ ऊपर मैं एक छोटा सा कट लगा लूँगी। इसके बाद हम अपने नेक को लेंगे और यहाँ हम नेक को कुर्ती के रॉन्ग साइड पर रखेंगे और दोनों के सेंटर को अच्छे से मिलाते हुए हम इसके बीचों बीच एक कच्ची सिलाई लगा लेंगे, ताकि जो हमारा नेक है वो अपनी जगह से हिले ना और हम नेक पर सिलाई आसानी से लगा सकें। सेंटर की सिलाई लगाने के बाद अब हमें पूरे नेक पर सिलाई लगानी है। तो ये जो सिलाई है वो हमें पेस्टिंग पेपर के साथ साथ लगानी है, तो इसलिए हम ये सिलाई बहुत ही सफाई से और धीरे धीरे लगाएंगे। यहाँ पे सिलाई लगाते समय हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हम जो इस पर सिलाई लगा रहे हैं वो पेस्टिंग पेपर के ऊपर नहीं चढ़नी चाहिए और ना ही ज़्यादा पेस्टिंग पेपर से दूर जानी चाहिए। तो आपसे जितना हो सके पेस्टिंग पेपर के साथ साथ ही सिलाई लगाने की कोशिश करें। और यहाँ पूरे नेक पर सिलाई लगाने के बाद अब हम इसमें से बीच वाले कपड़े को कट करके निकाल देंगे। तो मैं यहाँ लगभग हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर ले रही हूँ। और अब हम इस तरीके से पूरे नेक पर छोटे छोटे कट लगा लेंगे, जिससे कि हमें नेक को पलटने में आसानी हो। बस हमें यहाँ इतना ध्यान में रखना है कि यहाँ पर कट लगाते समय हमारी सिलाई कटनी नहीं चाहिए। और अब हम यहाँ नेक को कुर्ती के राइट साइड की तरफ ले आएंगे, देखिए कुछ इस तरीके से, और इसे अच्छे तरीके से सीधी तरह पलट लेंगे। एक बार इसे अच्छे से पलटने के बाद हमें इस पर टॉप स्टिचिंग लगानी है। हम यह सिलाई बिल्कुल नेक के किनारों पर लगाएंगे और सीधी सीधी लगाएंगे। हमें यह सिलाई को बिल्कुल भी टेढ़ा मेढ़ा नहीं करना है, क्योंकि ये सिलाई हमारी ऊपर की तरफ दिखेगी। तो हम बहुत ही सफाई से और धीरे धीरे पूरे नेक पर सिलाई लगा लेंगे। टॉप स्टिचिंग लगाने के बाद अब हम नेक के दूसरे तरफ सिलाई लगाएंगे। तो इसके लिए मैं यहाँ नेक को पिन से सिक्योर कर ले रही हूँ ताकि हमें नेक पर सिलाई लगाने में आसानी हो। और देखिए हम कुछ इस तरीके से पूरे नेक पर सिलाई लगा लेंगे। नेक के दूसरे साइड पर सिलाई लगाने के बाद हमारा यहाँ जो नेक है वो कुर्ती में अच्छे से अटैच हो गया है। अब हम इसमें से पिन निकाल लेंगे। इसके बाद हमें यहाँ एक उरेब पट्टी लेनी है, जिसकी चौड़ाई मैंने वन पॉइंट टू इंच रखी है, जिसे हम देखिए यहाँ पर रखते हुए इस पर सिलाई लगाएंगे। तो हम यहाँ पट्टी और कुर्ती के दोनों की राइट साइड को मिलाते हुए बिल्कुल हल्का हल्का कपड़ा दबाते हुए हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। आपको यहाँ सिलाई में ज़्यादा मार्जिन नहीं रखना है। मैं यहाँ लगभग एक पैर की दूरी पर इस पर सिलाई लगा रही हूँ।
और हमें यहाँ इस बात का भी ध्यान रखना है कि यहाँ जो हमारी पट्टी है वो बिल्कुल उरे पट्टी होनी चाहिए। यहाँ हम सीधी पट्टी को यूज़ नहीं कर सकते हैं क्योंकि यहाँ हमारी जो पट्टी है वो गोलाई में यहाँ फोल्ड नहीं होगी अगर हम सीधी पट्टी लेंगे, तो इसलिए हम यहाँ एक उरे पट्टी लेंगे। अगर आप यहाँ कपड़े की पट्टी यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप यहाँ लेसेस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस आपको इतना ध्यान में रखना है कि आपकी लेसेस थोड़ी सी पतली और स्ट्रेचेबल होनी चाहिए। आपको यहाँ ज़्यादा चौड़ाई वाली लेसेस यूज़ नहीं करनी है क्योंकि वो फिर नेक की गोलाई में अच्छे तरीके से एडजस्ट नहीं हो पाएगी। तो मैंने यहाँ पट्टी को पूरे नेक पर अच्छे से सिल लिया है। अब हम यहाँ पट्टी को देखिए इस तरीके से दूसरी तरफ पलट लेंगे और इसके किनारों पर हम नाखून से अच्छे से प्रेस कर देंगे। देखिए कुछ इस तरीके से। ऐसे इसके किनारों को प्रेस करने से हमें यह पट्टी को फोल्ड करने में आसानी होगी। तो हम यहाँ अच्छे तरीके से इसके किनारों को प्रेस कर लेंगे। अब हम यहाँ पट्टी को डबल फोल्ड करेंगे, देखिए कुछ ऐसे, और इस पर सिलाई लगाएंगे। और ऐसे ही हम पूरे नेक पर पट्टी को फोल्ड करते जाएंगे और उस पर सिलाई लगाते जाएंगे। हमें यह पट्टी को फोल्ड करने में ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये बहुत ही इजीली पट्टी फोल्ड हो जाएगी, जैसा कि आप देख रहे होंगे। बस हमें यहाँ पट्टी को एक जैसे फोल्ड करना है, कहीं से हमें पट्टी को कम या ज़्यादा नहीं करना है, इससे हमारी पट्टी अच्छे तरीके से फोल्ड नहीं हो पाएगी। तो हम इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए पूरे नेक पर पट्टी को फोल्ड करते जाएंगे और उस पर सिलाई लगाते जाएंगे। मैं अपने हर वीडियो में डिज़ाइनिंग के साथ साथ आपको सिलाई के टिप्स और ट्रिक्स भी बताती रहती हूँ, जिससे कि आपकी सिलाई में फिनिशिंग आएगी। तो इसलिए आप मेरे वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को स्किप ना करें।
तो मैंने यहाँ पूरे नेक पर पट्टी को फोल्ड करते हुए उस पर सिलाई लगा ली है। अब हम यहाँ पट्टी पर एक बार अच्छे से आयरन कर लेंगे ताकि जो पट्टी की सिलाई है वो अच्छे से बैठ जाए। और इसके साथ साथ ही हम यहाँ इस तरीके का सो बटन लेंगे और यहाँ हम नेक के बिल्कुल बीचों बीच बराबर दूरी पर सो बटन को रखते हुए इसे सुई धागे से अच्छे से टाँक लेंगे। तो यहाँ हमारा neck design कंप्लीट हो गया है। बनने के बाद ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। अगर आपको ये neck design की वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक कर दें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और उसके पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें। Thanks for watching.